नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Tayari success ke में। तो दोस्तों, जैसे कि हम लोग CC one history honours के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए थे, उसी प्रकार आप सभी के बहुत ज़्यादा डिमांड के कारण आज CC-2 का पेपर भी डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो को ध्यान से देखिएगा, आपको निश्चित ही फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, मैं पहले ही बता देता हूँ, ये जितने भी क्वेश्चन आज बताया जा रहा है ये प्रीवियस ईयर आए हुए प्रश्न के आधार पर बताया जा रहा है, ठीक है। तो पूरा आप लोग ये सबको पूरा बना लीजिएगा और हो सके आप लोग के मतलब कॉलेज में अगर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फिर बताया गया हो तो उसको भी कवर कर लीजिएगा, ठीक है। तो पूरा ध्यान से देखिएगा। और इस वीडियो में मैं एमसीक्यू कहाँ से पूछा जाता है उस पर भी चर्चा करूँगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, स्किप करते हुए मत देखिएगा, है ना। और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल वाले आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जो हम लोग का CC-2 का पेपर है history honours के, तो उसमें जो हम लोग का CC-2 का पेपर होता है उसमें यूरोप का इतिहास है। यूरोप का इतिहास में जो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप लोग याद रखिएगा, पहला क्वेश्चन जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है फ्रांस की क्रांति। तो फ्रांस की क्रांति आप लोग से डायरेक्ट पूछा नहीं जाएगा कि फ्रांस की क्रांति के कारण क्या थे, उसका बहुत तरह से घुमाकर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। पूछा जा सकता है कि फ्रांस के जो, जो क्रांति हुई थी वो उसमें दार्शनिकों का क्या भूमिका था, दार्शनिक फिलोसोफर का। तो ये भी एक इम्पोर्टेंट सवाल है, दार्शनिकों का योगदान याद कीजिएगा, ये इसको पूरा जरूर पढ़ लीजिएगा। दार्शनिकों का योगदान और कारण, फ्रांस की क्रांति का कारण इम्पोर्टेंट है और दार्शनिकों का योगदान। और साथ ही साथ कुछ कुछ डेट भी यहाँ से पढ़ लीजिएगा क्योंकि इससे सवाल पूछा जाता है, ठीक है। तो हम लोग आगे देखते हैं, जो दूसरा सवाल यहाँ से पूछा जाता है वो है नेपोलियन से। नेपोलियन से दो तरह का सवाल बनता है। एक होता है नेपोलियन के उदय के कारण क्या थे, वो किस परिस्थिति में मतलब यूरोप के क्रांति राजनीति में प्रवेश किया था, वो एक क्वेश्चन बनता है। और दूसरा बनता है कि जो नेपोलियन बोनापार्ट था उसका पतन कैसे हुआ, उसका अंत कैसे हुआ, किस प्रकार से। तो वही दो तरह का सवाल पूछा जाता है, मतलब बैक टू बैक पूछा जाता है। एक साल उदय पूछा जाता है तो एक साल पतन पूछा जाता है। तो आप दोनों कवर कर लीजिएगा, आप कोई भी सवाल रिपीट भी हो सकता है, तो दोनों कवर कर लेंगे तो आपको इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। और साथ ही साथ इस चैप्टर का जो जो इम्पोर्टेंट डेट है, डेट को भी कवर करते हुए चलिएगा। डेट अगर कवर कर लेंगे तो आपका एमसीक्यू पूरा सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। जो तीसरा यहाँ से कोई सवाल पूछा जाता है तो तीसरा यहाँ से सवाल पूछा जाता है वियना की कांग्रेस। तो वियना की कांग्रेस से इम्पोर्टेंट सवाल पूछा जाता है, तो इसको भी कवर कर लीजिएगा। इससे ज़्यादातर चांस है कि आपको शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाए पाँच मार्क्स के लिए, और इसको अगर बहुत ज़्यादा ही डिस्क्राइब करने के लिए दिया जाए तो आपको पंद्रह मार्क्स मिलेगा, ठीक है। तो वियना कांग्रेस ज़रूर पढ़ लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जो हम लोग का चौथा प्रश्न है वो 1830 और 1848 की क्रांति, इन दोनों क्रांति में से एक क्रांति पूछा जा सकता है। तो ठीक है, आप इसको भी कवर कर लीजिएगा, हो सके तो लॉन्ग में भी पढ़, लॉन्ग में ही पढ़िएगा। लॉन्ग में अगर पढ़ लेंगे तो आप शॉर्ट क्वेश्चन आराम से बना सकते हैं, ठीक है। तो आगे देखते हैं। आगे दोस्तों हम लोग का जो इम्पोर्टेंट सवाल है, ये दोनों को वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कीजिए। इन दोनों में से एक सवाल गारंटी आता ही है, या तो इटली की एकीकरण आएगा या फिर जर्मनी की एकीकरण आएगा, ये दोनों में से, ठीक है। तो इटली या जर्मनी के एकीकरण में से एक सवाल पूछे जाएगा ही, तो आप लोग कोशिश कीजिए कि दोनों को पढ़ लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। और जो हम लोग का छठा क्वेश्चन है वो है मेटरनिक प्रणाली। तो मेटरनिक प्रणाली क्या है वो भी थोड़ा बहुत देख लीजिएगा, ये शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जा सकता है पाँच मार्क्स के में, ठीक है। और साथ ही साथ मेटरनिक ने क्या काम किया था, किस वर्ष शासन में आया था, तो वो सारे डेट को भी कवर करते हुए चलिएगा, क्योंकि यहाँ से ऑब्जेक्टिव सवाल बनते हैं। जो हम लोग का सातवां क्वेश्चन है जो इम्पोर्टेंट है बहुत, तो सातवां में इम्पोर्टेंट है हम लोग का यूरोप व्यवस्था। जो यूरोप का व्यवस्था था उस टाइम, मतलब अठारह शताब्दी में, तो वो किस प्रकार का व्यवस्था था, तो वही व्यवस्था के ऊपर आपको कुछ लिखना होता है। उसमें पूछा जाता है कि अठारहवीं शताब्दी में यूरोप व्यवस्था के ऊपर वर्णन, यूरोप व्यवस्था का वर्णन करें, तो वो सब क्रांति को लिखिए, जो भी फेज होता है इटली का एकीकरण, सब कुछ इसमें थोड़ा थोड़ा बहुत मिक्स कर लीजिए, पूरा यूरोप आ जाएगा, ठीक है। तो और साथ ही साथ एक और इम्पोर्टेंट यहाँ से सवाल बनता है, कभी-कभी देखा गया है कि इसमें जो जो दार्शनिक है उसके जीवन के बारे में भी पूछा जाता है, जैसे Montesquieu, Rousseau, Voltaire, Mazzini, Cavour, Garibaldi, Bismarck, Metternich, इन सारे जो दार्शनिक थे और ये सब शासन, शासक भी थे, तो उन सभी के जीवन के बारे में भी पूछा जाता है। चार ठो दे देगा, इनमें से पूछेगा तीन ठो के ऊपर जीवन के बारे में लिखे, जीवनी लिखे, तो इन सारे के जीवनी भी लिख लीजिएगा और इनसे रिलेटेड जो भी पुस्तक है या फिर कुछ घटना है उसको भी कवर कर लीजिएगा। जैसे रूसो का एक बहुत ही फेमस पुस्तक है the the social contract, very very important, हर बार पूछा जाता है, तो इसको भी आप जरूर पढ़ लीजिएगा। तो बिस्मार्क को लौह पुरुष कहा जाता है। तो उस तरह से जितने भी सवाल पूछा जाता है, लाल कुर्ती पूछा जाता है, गैरी लाल कुर्ती का स्थापना किसने किया है, तो गैरीबाल्डी। तो उस सारे रिलेटेड जितने भी सवाल इर्द गिर्द बनता है उसको देख लीजिए, वो ऑब्जेक्टिव के लिए। और साथ ही साथ इस इन, इन जो जितने भी दार्शनिक और मतलब शासन शासक थे उसके जीवनी को भी थोड़ा बहुत पढ़ लीजिए। जस्ट जितना दिया हुआ है उतना ही पढ़ना है, उससे ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना है, हो जाएगा। फिर देखते हैं हम लोग एमसीक्यू का सवाल कहाँ से पूछा जाता है। तो एमसीक्यू का सवाल कहाँ से पूछा जाता है उसको ध्यान से समझिए। तो दोस्तों कोई भी क्रांति होता है तो क्रांति से संबंधित सवाल पूछा जाता है पहले, ठीक है। तो क्रांति से जितने भी क्रांति हुआ है उसका डेट याद कर लीजिए, साथ ही साथ उसका डेट मतलब तारीख भी याद कर लीजिए। तारीख क्योंकि हर साल ऐसा देखा गया है अब कि आगे का डेट चेंज कर लेता है और पीछे का साल वही रहता है, तो तारीख भी पूरा पढ़ लीजिएगा। फिर दूसरा है वो किसके शासनकाल में वो घटना हुई थी, आप पूछ लेगा डायरेक्ट कि जस्ट मैं एक तो ये बता रहा हूँ, क्या बोले उसको, क्वेश्चन रिलेट कर रहा हूँ। पूछेगा कि जर्मनी का एकीकरण जब हुआ था उस समय उसका शासन मतलब जर्मनी का शासन किसके हाथों में था, तो उस तरह के सवाल भी पूछा जाता है, ठीक है। तो उसको भी देख लीजिएगा शासनकाल और सम्मेलन, जैसे वियना कांग्रेस हुआ था, सम्मेलन, सम्मेलन का डेट भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पुस्तक तो आप जरूर पढ़ लीजिएगा, इन सारे मतलब जितने भी जितने भी ये सब दार्शनिकों का है वो पुस्तक भी पढ़ लीजिए, और उस टाइम ड्यूरेशन कोई भी अगर पुस्तक छापा गया है तो उसको भी देख लीजिए, अध्यक्षता भी देखिए और स्थापना, ठीक है। तो इन सारे जो टॉपिक से आप अगर पढ़ लेते हैं तो आपका एमसीक्यू बहुत ज़्यादा चांसेस है कि ज़्यादा से ज़्यादा सही हो, ठीक है। और दोस्तों एक ठो आपको से रिक्वेस्ट भी है कि जैसे ही आप लोगों का एग्ज़ाम ख़त्म हो जाता है तो प्लीज़ मैं एक ठो मतलब ईमेल आईडी दे देता हूँ आप डिस्क्रिप्शन में, उस ईमेल आईडी में आप लोग क्वेश्चन सेंड कर दीजिएगा, ठीक है। तो जैसे आप क्वेश्चन सेंड करेंगे मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा और बताऊंगा कि कौन-कौन सा एमसीक्यू सही है, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।